नमस्कार दोस्तों, rajnitikibaaten किताबों की कहानी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari. दोस्तों, दूसरा महायुद्ध समाप्त हो चुका था और महायुद्ध के कारण जो चुनाव स्थगित किए गए थे उन्हें संपन्न कराने की प्रक्रिया आरंभ हो गई थी। 1946 में केंद्रीय और प्रांतीय विधानसभाओं के चुनाव की घोषणा हो गई। केंद्रीय स्तर पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच संघर्ष चल रहा था। मुस्लिम लीग के प्रधान मिस्टर जिन्ना को मुसलमानों की मात्र एकमात्र जो प्रतिनिधि संस्था था वो माना जाता था और कांग्रेस पार्टी को हिंदुओं की संस्था कहा जाता था। इसके मुकाबले में कांग्रेस अपने आप को समस्त भारतवासियों का प्रतिनिधित्व करने वाली राष्ट्रीय संस्था मानती थी और पंजाब में Congress, Muslim League, Unionist Party, Akali Dal, Hindu Mahabadi प्रमुख पार्टियां भाग ले रही थी। और खिजर जो सर सिकंदर हयात खान साहब थे और चौधरी छोटूराम थे, उनका तब तक निधन हो चुका था। उनके निधन के बिना ये पार्टी चुनाव में पहली बार मुकाबला करने जा रही थी और यूनियनिस्ट पार्टी केवल प्रांतीय पार्टी थी और उसके केंद्रीय सभा के लिए कोई प्रत्याशी इसलिए उन्होंने खड़ा ही नहीं किया था। और पहला ऐसा चुनाव था जो बिना नेताओं के लड़ा जा रहा था और सब बिखर रहे थे और सबके अपने अपने सपने थे, कोई सुनने के लिए तैयार ही नहीं था किसी की। पश्चिमी पंजाब में मुस्लिम लीग और यूनियनिस्ट पार्टी में मुकाबला था। हिंदू और सिख बहुल जो सीटें थी उनमें कांग्रेस का मुकाबला ग्रामीण क्षेत्रों में यूनियनिस्ट पार्टी और अकाली दल से था। अगर शहरों की बात की जाए तो शहरी शहरी क्षेत्रों में हिंदू महासभा के प्रत्याशी मैदान में थे। पंजाब के दक्षिणी पूर्व क्षेत्र जो अंबाला मंडल जिसको कहा जाता था, इसमें 1946 में शहरी चुनावी क्षेत्रों को छोड़कर प्राय सभी ग्रामीण क्षेत्रों में यूनियनिस्ट पार्टी के विधायक थे। 1945 में मंत्री पद के दावे के संबंध में जिला रोहतक की यूनियनिस्ट पार्टी में काफी गहराई तक मतभेद हो चुके थे और इन्हीं मतभेदों की छाया में 1946 का यह चुनाव आया था। चौधरी श्रीचंद बड़े सजग राजनीतिज्ञ थे और वह इस चुनाव में सामान्य रूप से अंबाला डिवीजन में, विशेष रूप से जिला रोहतक में अपनी इच्छा के प्रत्याशियों को टिकट दिलवाने की योजना बनाने लगी। जिला रोहतक में यूनियनिस्ट पार्टी के कुछ कार्यकर्ता चौधरी श्रीचंद के प्रयास को असफल बनाने के उद्देश्य से मीटिंग करने लगे। इन कार्यकर्ताओं में चौधरी माड़ू सिंह, चौधरी रूपचंद और चौधरी भोला सिंह प्रमुख थे, परंतु विडंबना यह थी कि इन कार्यकर्ताओं में ऐसा कोई भी लीडर नहीं था जो चौधरी श्रीचंद के विरुद्ध एक स्थायी मोर्चा बना सके। इन लोगों के विरोध का प्रमुख कारण चौधरी श्रीचंद का चौधरी रामस्वरूप खिड़वाड़ी के पक्ष में झुकाव था। बहुत कम लोगों को यह बात पता होगी कि चौधरी छोटूराम और चौधरी रामस्वरूप खिड़वाड़ी के परिवार के संबंध बहुत घनिष्ठ थे। चौधरी टेकराम जो भूतपूर्व एमएलसी थे, रामस्वरूप के भाई थे, के विरुद्ध धारा 110 सीआरपीसी के अधीन मुकदमा चला था और इस मुकदमे में चौधरी छोटूराम चौधरी टेकराम के वकील होते थे। ये उनके भाई देवकराम को पिछले 24 सालों से जानते थे, गिरदावर कानूनगो होने के नाते जानते थे, नायब स्तर कानूनगो होने के नाते जानते थे और कार्यालय कानूनगो होने के नाते उनसे दोस्ती थी।
इनके पिता व अन्य भाइयों और संबंधियों के संपर्क में हमेशा वो रहते थे और इन्होंने टेकराम था इनके एक भाई को कुछ साल पहले एक मुकदमे में सफलतापूर्वक बचाया था। इन सब बातों से मिलकर चौधरी छोटूराम और चौधरी टेकराम के बीच में एक गहरा नाता सद्भावना का, मैत्री का बना था। चौधरी छोटूराम की मृत्यु के बाद चौधरी श्रीचंद और चौधरी रामस्वरूप की परस्पर गठजोड़ समय की मांग थी और दोनों को राजनीति में एक दूसरे के सहयोग से जीवित रहना था। यह सहयोग ही कुछ लोगों की आंखों में किरकिरी बन गया था। 1946 के चुनाव में पार्टी के प्रत्याशियों का चयन करने के लिए किसी अन्य व्यक्ति को प्रेक्षक न बनाकर प्रीमियर खिजर हयात खां टिवाणा साहब पंजाब के प्रत्येक जिले में पार्टी कार्यकर्ताओं का मत जानने के लिए आए। इस संबंध में वे जिला रोहतक में पहुंचे और इस चुनाव में जिला रोहतक से चार विधायक चुनकर जाने थे और चारों क्षेत्रों में मुस्लिम सुरक्षित क्षेत्र, सोनीपत क्षेत्र की सीटों के लिए प्रत्याशियों के चयन में कोई दिक्कत उनको सामने नहीं आई। मुस्लिम सुरक्षित क्षेत्र से पार्टी के तत्कालीन विधायक चौधरी साफी अली प्रत्याशी बनाए गए और सोनीपत से तत्कालीन मंत्री चौधरी टीकाराम को प्रत्याशी घोषित कर दिया गया। झज्जर सीट के लिए प्रत्याशी के चयन में काफी दिक्कत आई और चौधरी श्रीचंद को स्पष्ट पता था कि उनके मुकाबले में विरोधी धड़ा कप्तान दलपत सिंह का नाम उछाल सकता है। अब कप्तान दलपत सिंह का नाम आने पर चौधरी श्रीचंद के खेमे के लिए उनका विरोध कठिन हो जाता, इसलिए चौधरी श्रीचंद ने खुद ही खिजर साहब के सम्मुख ये सुझाव रख दिया कि झज्जर से तो कप्तान दलपत सिंह जी को टिकट दे देना चाहिए। चौधरी माडू सिंह की मान्यता के अनुसार यह सुझाव बड़ी सोची समझी नीति के तहत रख कर दिया गया था और चौधरी श्रीचंद के धड़े को पक्का विश्वास था कि खिजर साहब ये जो प्रस्ताव है इसको किसी भी रूप में नहीं मानेंगे, क्योंकि प्रथम तो 1945 के झज्जर विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव में चौधरी श्रीचंद विजयी होकर आए थे। दूसरा, चौधरी छोटूराम के भतीजे थे और उनको टिकट न देने से मतदाताओं का समीकरण बिगड़ने का भय था। इस प्रकार कप्तान साहब की सहानुभूति भी इन्हें प्राप्त हो जाएगी। परंतु दोस्तों ये राजनीति है और राजनीति में पासे कब उल्टे पड़ जाएं किसी को नहीं पता होता। तो पासा यहाँ पर चौधरी श्रीचंद का भी उल्टा पड़ा और खिजर साहब ने जैसे तैसे करके कप्तान साहब को ही, कप्तान दलपत सिंह जी को ही चुनाव लड़ने के लिए मना लिया। खिजर साहब के इस फैसले से चौधरी श्रीचंद के खेमे को बहुत निराशा हुई और ऐसे समय में चौधरी श्रीचंद को खुश ना रख पाना पार्टी के हित में साफ साफ पे दिखाई दे रहा था कि असर डालेगा। और खिजर साहब ने चौधरी श्रीचंद को संतुष्टि करने के लिए, उनको संतुष्ट करने के लिए कहा कि यदि पार्टी सत्ता में आती है तो मैं वादा करता हूं कि उन्हें केंद्रीय असेंबली में सदस्य बनवाकर भेज दूंगा। शेष बसी चौथी सीट, उसके नामों पर विचार करते हुए चौधरी श्रीचंद ने सुझाव दिया कि आपने सुरक्षित और सोनीपत सीट के लिए पार्टी के वर्तमान विधायकों को प्रत्याशी बनाया है। झज्जर क्षेत्र से मेरे मना करने पर भी आपने कप्तान दलपत सिंह को पार्टी का टिकट दिया है और इस नीति के अनुसार चौधरी रामस्वरूप को ही टिकट दिया जाना चाहिए और इनके नाम पर वहां उपस्थित पार्टी के अधिकांश सदस्य सहमत नहीं हुए।
इसके बाद संतुष्ट विधायक कार्यकर्ताओं ने चौधरी रूपचंद की कोठी पर इकट्ठा होकर खिजर साहब के सम्मुख अपना जो वह दावा है उसको प्रस्तुत करने का फैसला लिया। इस बैठक में निर्णय लिया गया कि यदि खिजर साहब चौधरी रामस्वरूप के स्थान पर चौधरी माड़ू सिंह को टिकट नहीं देते तो सामूहिक रूप से पार्टी सदस्यता से त्यागपत्र देकर पार्टियों के प्रत्याशियों का विरोध किया जाएगा। इस बैठक में चौधरी माड़ू सिंह खुद भी मौजूद थे और बैठक से आने के बाद चौधरी साहब ने चौधरी टीकाराम को एक पत्र लिखा जिसमें पार्टी को छोड़ने की इच्छा प्रकट की गई थी। चौधरी माड़ू सिंह का पत्र मिलते ही चौधरी टीकाराम ने श्रीचंद और रामस्वरूप से परामर्श किया और स्थिति को बिगड़ने से बचाने के लिए चौधरी टीकाराम ने दोनों पक्षों को आमने सामने बिठाकर समझाने की कोशिश की। इसका परिणाम यह हुआ कि दोनों पक्ष कप्तान दलपत सिंह को मध्यस्थ बनाने के लिए तैयार हो गए, लेकिन जब अपनी अपनी डपली अपना अपना राग देखा तो कुछ समय बाद कप्तान दलपत सिंह ने मध्यस्थता करने से ही इनकार कर दिया। इससे परिस्थितियां जैसी थी वैसी बनी रही और खिजर साहब ने अंतिम निर्णय लेने के लिए रोहतक से पार्टी टिकट के दावेदारों को लाहौर में बुला लिया। वहां चौधरी रामस्वरूप किसी कारणवश नहीं पहुंच सके, लेकिन चौधरी माड़ू सिंह अपने समर्थकों के साथ पहुंच गए। लाहौर जाकर चौधरी साहब ने सर्वप्रथम अपने समर्थकों से ही चौधरी टीकाराम से ही बातचीत की। इसके बाद ये चौधरी टीकाराम को साथ लेकर खिजर साहब से मिले और बाद में अपने समर्थकों को भी अंदर बुला लिया, जिस जिन्होंने रामस्वरूप को पार्टी टिकट देने का विरोध किया। लंबी बातचीत के बाद चौधरी माड़ू सिंह ने कहा कि उन्हें टिकट मिले या न मिले वे पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में रहेंगे। साथ ही उन्होंने परंतु लगाते हुए कहा कि रामस्वरूप को पार्टी टिकट दिए जाने पर पार्टी कार्यकर्ताओं में बहुत ज्यादा रोष होगा और इसके साथ ही अपनी चेपी उन्होंने लगाते हुए कहा कि चौधरी टीकाराम भी दबी आवाज में बोले कि यदि माड़ू सिंह को टिकट नहीं दिया जाता तो उनकी सफलता भी संदिग्ध हो जाएगी। इस मुलाकात के बाद चौधरी माड़ू सिंह पार्टी टिकट के सशक्त दावेदार बनकर रोहतक में आ गए। चौधरी माड़ू सिंह को रोहतक आए अभी तीन या चार दिन हुए होंगे कि पीछे पीछे चौधरी टीकाराम भी रोहतक पहुंच गए। उन्होंने चौधरी माड़ू सिंह से कहा कि रोहतक के चुनाव क्षेत्र को खुला छोड़ दिया गया है और इस क्षेत्र से पार्टी का कोई प्रत्याशी ही चुनावी मैदान में नहीं होगा। इस फैसले को सुनकर चौधरी माड़ू सिंह अवाक रह गए और उनके मुख से यही निकला कि यह निर्णय सही नहीं है, पार्टी का कोई ना कोई प्रत्याशी तो अवश्य ही होना चाहिए। अब राजनीतिक परिस्थितियां तेजी से बदल रही थी और इसको सुनकर चौधरी टीकाराम यह कहकर चले गए कि इस विषय में आगे की बात विश्राम गृह रोहतक में दूसरे साथियों के साथ मिलकर करेंगे और आशा करता हूं कि आप भी वहां पहुंच जाएंगे। चौधरी माड़ू सिंह निश्चित समय पर विश्राम गृह पहुंच गए, परंतु चौधरी रामस्वरूप बातचीत के लिए वहां उपस्थित नहीं हुए। पार्टी टिकट के विषय में बातचीत आरंभ हो गई और बातचीत का जो निष्कर्ष है वो ये निकला कि पार्टी का प्रत्याशी जरूर खड़ा किया जाए। चौधरी टीकाराम ने बातचीत के मध्य संकेत दे दिया कि यदि पार्टी प्रत्याशी खड़ा ही करना है तो पार्टी के तत्कालीन विधायक चौधरी रामस्वरूप ही सब पर भारी पड़ते हैं।
इस संकेत से माड़ू सिंह सब कुछ समझ गए और बातचीत के प्रसंगों में चौधरी रामस्वरूप की अनुपस्थिति के कारण उनके दिमाग में कौंध गए। उनको समझ आ रहा था कि अब चौधरी रामस्वरूप का नाम करीबन करीबन फाइनल है। चौधरी माडू सिंह की मान्यता के अनुसार चौधरी रामस्वरूप को टिकट दिए जाने की भूमिका तो उसी समय तैयार हो गई थी जब चौधरी श्रीचंद और चौधरी रामस्वरूप की सुनिश्चित योजना के अनुसार चौधरी टीकाराम मंत्री बने थे। उधर विश्राम गृह से बाहर चौधरी माडू सिंह के समर्थकों का जमावड़ा बढ़ रहा था और बड़ी उत्सुकता से फैसले की प्रतीक्षा की जा रही थी। चौधरी रामस्वरूप का पलड़ा भारी है ये जानकर लोगों ने फैसले के विरोध में नारेबाजी करनी शुरू कर दी। जन आक्रोश को शांत करने के लिए चौधरी टीकाराम विश्राम गृह से बाहर आए और कहा कि आप लोग हमारे लिए अपना भाईचारा ना बिगाड़ें, किसी को एक को मिलेगी टिकट, लेकिन आप भाईचारा बनाए रखें। इस जनसभा में अधिकतर गठवाड़ा गोत्री थे जो चौधरी माडू सिंह के पक्षधर थे और चौधरी टीकाराम के क्षेत्र के मतदाता थे। चौधरी टीकाराम की बात उन लोगों को अखरी और स्थिति यहां तक उत्पन्न कर दी कि चौधरी माडू सिंह को निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ने के लिए बाध्य कर दिया। इस विवरण के बाद चौधरी टीकाराम चौधरी श्रीचंद और चौधरी रामस्वरूप से मिलने के लिए रोहतक में आ गए। रोहतक आकर चौधरी टीकाराम ने चौधरी माडू सिंह को चौधरी श्रीचंद की कोठी पर बातचीत करने के लिए बुलाया। दूसरी ओर से फिर यह जवाब मिला कि बातचीत किसी सार्वजनिक स्थान पर की जाए तो तैयार हैं। चौधरी माडू सिंह ने काफी देर तक प्रत्युत्तर की प्रतीक्षा की और जब संदेश नहीं मिला तो अपने घर से निजी काम के लिए चल पड़े। थोड़ी दूर पर पहुंचे थे कि इतने सामने से चौधरी टीकाराम की कार आ गई। इसके बाद दोनों फिर से कोठी पर आ गए और चुनाव संबंधी बातचीत शुरू हो गई। चौधरी टीकाराम ने, बहुत समझदार राजनेता थे, उन्होंने बातचीत का सूत्र पकड़ा और मुख्तार सिंह के जरिए भेजे गए प्रस्ताव को दोहरा दिया। चौधरी माडू सिंह ने दोबारा से इस प्रस्ताव को दुत्कार दिया और अंत में यह बातचीत टूट गई और चौधरी माडू सिंह ने स्पष्ट शब्दों में चौधरी टीकाराम से कह दिया कि मैं तो सोनीपत चुनाव क्षेत्र में आपका समर्थन करूंगा, साथ में आपको छूट होगी कि रोहतक चुनाव क्षेत्र में यूनियनिस्ट पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में आप प्रचार करें। इतना कहने के बाद चौधरी माडू सिंह ने वास्तविकता को उधेड़ते हुए यह भी जोड़ दिया कि वे तो चौधरी टीकाराम के विरोध के कारण नहीं जीत सकते, परंतु मेरे विरोध करने से चौधरी टीकाराम की सफलता भी असंभव नहीं तो संदिग्ध अवश्य हो जाएगी। अब सोनीपत में नियुक्त तत्कालीन जो एसडीएम थे चौधरी जयनारायण ने भी चौधरी टीकाराम को बता दिया कि गठवाड़ा गोत के मतदाताओं का समर्थन पाए बिना आप जीत नहीं सकते। चौधरी माडू सिंह की अप्रत्यक्ष धमकी के चौधरी जो टीकाराम हैं उनको हार का डर सताने लगा। 1946 के चुनाव में चौधरी टीकाराम के प्रतिद्वंदी चौधरी लहरी सिंह कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी थे, जो कि 1937 के चुनाव में चौधरी टीकाराम द्वारा हराए जा चुके थे। 1937 के चुनाव में चौधरी लहरी सिंह इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे और उनको हिंदू महासभा और चौधरी लालचंद का समर्थन प्राप्त था।
हार के बाद उन्होंने कांग्रेस की गतिविधियों में हिस्सा लेना आरंभ कर दिया था और जब कांग्रेस ने विधानसभाओं और जिला बोर्डों आदि की सदस्यता से त्यागपत्र देने का निर्णय लिया था तो चौधरी लहरी सिंह ने जिला बोर्ड की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया था। इसके पश्चात वो कांग्रेस की सक्रिय सदस्य बन गए थे। और आपको पता ही होगा दोस्तों कि जिला रोहतक की राजनीति में गोत्रों और उन खापों का बहुत बड़ा हाथ होता है। 1937 के चुनाव में चौधरी माड़ू सिंह, Dada ghansi ram और भगत फूल सिंह के कारण गठवाड़ा गोत्री मतदाताओं का झुकाव चौधरी टीकाराम के पलड़े में था, लेकिन इस बार स्थितियां उल्टी हुई थी। इस चुनाव में मलिक वर्सेस दहिया फिर आखड़ा हुआ था और Dada ghansi ram की बहन की शादी में बारात लौटने की घटना इस चुनाव में विवाद बनकर खड़ी हो गई थी। कल के वीडियो में दोस्तों हम ये जानेंगे कि Dada ghansi ram की बहन की बारात का जो मुद्दा था वो एक चुनाव को कैसे प्रभावित कर रहा था और एक चुनाव में कैसे वो बवाल बनकर खड़ा हो गया। कल हम 3 बजे के वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों। और ये जो राजनीति है इसमें जब चुनाव होते हैं तो पता नहीं किस किस तरह के विवाद खड़े हो जाते हैं और ये एक सोनीपत का अनोखा उदाहरण है जब Dada ghansi ram जैसे सामाजिक व्यक्ति की घर में एक शादी होनी है और उस शादी का जो मुद्दा है फिर वो चुनावी मुद्दा बन जाता है। ये कल हम जानेंगे कि क्या मसला था। शुक्रिया, नमस्कार दोस्तों।